नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Study Shala 2.0 में। और दोस्तों आज की क्लास में हम लोग प्रमुख कृषि क्रांतियाँ और वो किस क्षेत्र से संबंधित है इस बारे में पढ़ने वाले हैं, और उन फील्ड्स में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है इसको भी जो भी संभव हो सकेगा वो सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं। तो दोस्तों इन सभी क्रांतियों के बारे में आज की क्लास में हम लोग बहुत ही कम समय में और बेहतर तरीके से पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहली क्रांति है हरित क्रांति, green revolution. और विश्व में अगर बात करें तो इसकी शुरुआत 1960 में हुई थी। और विश्व में हरित क्रांति के जनक डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग है। और ये जो है कहां पर शुरू की गई तो दोस्तों मैक्सिको में शुरू की गई थी। कब? 1960 में। और भारत की बात करें तो भारत में उन्नीस सौ सड़सठ में शुरू हुई। कौन जनक माने जाते हैं भारत में? तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जो है भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। बात करें हरित क्रांति का संबंध किससे है तो गेहूं और चावल उत्पादन से संबंधित है। और दोस्तों उसमें भी गेहूं उत्पादन में हरित क्रांति का सबसे ज्यादा प्रभाव देखने को मिला। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं पहले कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना ये दोस्तों हुई थी पंतनगर जो कि उत्तराखंड में है। ठीक है, इसी के तहत केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थापित किया गया तो कटक उड़ीसा में। और दोस्तों अगर मैं अंतरराष्ट्रीय चावल अनुसंधान की बात करूं तो इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों मनीला फिलीपींस में। कहां पर? मनीला फिलीपींस में। क्योंकि हरित क्रांति के तहत चावल जो है, चावल का उत्पादन सबसे ज्यादा कहां बढ़ा था? फिलीपींस में बढ़ा था। ठीक है, और दोस्तों यदि गेहूं की बात करें तो गेहूं उत्पादन मैक्सिको में सबसे ज्यादा बढ़ा था। तो अगर अंतरराष्ट्रीय गेहूं अनुसंधान केंद्र की बात करें तो गेहूं अनुसंधान केंद्र जो है वो कहां है दोस्तों? मैक्सिको में है। ठीक है, कहां पर है दोस्तों? मैक्सिको में है। ये चीज आपको याद रखनी है। डन है। चलिए दोस्तों एक चीज और आप देख, देख सकते हैं इसमें कि जो मैक्सिको में है, मैक्सिको में शहर है सीमिट। ठीक है, तो सीमिट शहर में गेहूं अनुसंधान केंद्र अंतरराष्ट्रीय वाला है। ठीक, और चावल अनुसंधान केंद्र आपने दे, देख लिया, अंतरराष्ट्रीय और राष्ट्रीय दोनों। अब बात करें कि चावल उत्पादन में पहला स्थान किस राज्य का है तो पश्चिम बंगाल, दूसरा उत्तर प्रदेश और तीसरा पंजाब। ऑल ओवर अगर खाद्यान्न उत्पादन की बात करें तो खाद्यान्न उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है? उत्तर प्रदेश है, अगर ऑल ओवर खाद्यान्न की बात करें। नेक्स्ट दोस्तों श्वेत क्रांति। तो श्वेत आप जानते हैं, श्वेत सफेद, यहां पर आप देख रहे हैं दूध, दूध का रंग कैसा है दोस्तों? सफेद है। तो white revolution किससे संबंधित है? दूध से संबंधित है, इसको आप याद रखेंगे। ठीक है, तो दूध उत्पादन से संबंधित है श्वेत क्रांति। और दोस्तों इसकी शुरुआत कब हुई तो उन्नीस सौ चौसठ पैंसठ में।
सघन पशु विकास कार्यक्रम के अंतर्गत कब ये जो है दूध के उत्पादन में क्रांति लाने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। उसके बाद दोस्तों 1965 के बाद 1970 में एक ऑपरेशन चलाया गया, ऑपरेशन फ्लड, ठीक है। तो आप ये मत समझिएगा फ्लड का मतलब बाढ़, तो ये ऑपरेशन फ्लड जो है बाढ़ को नियंत्रित करने के लिए नहीं दोस्तों, बाढ़ आप समझिए, लेकिन किसकी बाढ़, दूध की बाढ़, ठीक है। तो ये जो है ऑपरेशन फ्लड चलाया गया 1970 में दुग्ध उत्पादन की गति को और बढ़ाने के लिए, और ये तीन चरणों में चला, 1970 से 78, 78 से 85 और 85 से पंचानवे, ठीक है। अब बात करें दोस्तों कि भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन कहे जाते हैं, तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान केंद्र कहां पर है, करनाल हरियाणा में है। दोस्तों देखिए इससे संबंधित जो भी तथ्य हैं उनको हम लोग देखने की कोशिश कर रहे हैं। बात करें दुग्ध दिवस की, तो विश्व दुग्ध दिवस 1 जून को मनाया जाता है और राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है, 26 नवंबर को मनाया जाता है। और दुग्ध उत्पादन की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्यों में पहले स्थान पर है और विश्व में बात करें तो विश्व में भारत दुग्ध उत्पादन में पहले स्थान पर है। ये आंकड़े जो आपको दिए जा रहे हैं ये 2022 और ये क्लास जो आपको दी दी जा रही है ये जून में दी जा रही है। तो ये जून 2022 के आंकड़े आपको दिए जा रहे हैं जो भी राज्य प्रथम या द्वितीय स्थान पर है, ठीक है। तो इनको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों नीली क्रांति। नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो नीली क्रांति है दोस्तों मत्स्य उत्पादन से संबंधित। देखिए मछली उत्पादन, मछली पालन और मछली अध्ययन, ये तीनों अलग-अलग चीजें हैं, तो ये आपको समझनी है। मत्स्य उत्पादन से संबंधित है ब्लू क्रांति, मतलब नीली क्रांति। अब क्यों? तो ब्लू का मतलब आप समझते हैं पानी। आज क्यों है पानी पानी पानी, आप देख आपने ये गाना सुना है ना, ब्लू है पानी पानी, तो ब्लू का मतलब किससे है? पानी से लगाया जाता है। और पानी में कौन है? मछली। तो आप तुरंत अंदाजा लगाएंगे कि नीली क्रांति किससे है? मछली उत्पादन से है, ठीक है। भारत में मछली उत्पादन के जनक कौन है? तो अरुण कृष्णन हीरालाल चौधरी। अब बात करें मत्स्य पालन, तो ये पीसी कल्चर कहा जाता है मत्स्य पालन को। मछलियों का अध्ययन कहलाता है इक्थोलॉजी। तो पालन है, अध्ययन है और मत्स्य उत्पादन है, तीनों आपने देख लिया है। केंद्रीय मछली अनुसंधान केंद्र दोस्तों कहां पर है? मुंबई में है। और अभी हाल ही में देखिए एक क्वेश्चन पीसीएस में पूछा गया था, क्या था कि राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस, ये क्यों पूछा गया ये भी आप समझ लीजिए। पहले देखिए मछली की बात हो रही है तो देख लेते हैं राष्ट्रीय जलीय जंतु कौन है, तो गंगा डॉल्फिन। एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थापित किया गया, तो ये पटना विश्वविद्यालय में ही स्थापित किया गया, तो आप उत्तर लगाएंगे पटना। इसी के लिए दोस्तों अभी घोषणा हुई थी कि 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाएगा और यह प्रश्न अब की बार के पीसीएस में पूछा भी जा चुका है। अब बात करें मछली उत्पादन में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है, तो दोस्तों आंध्र प्रदेश जो है वो मछली उत्पादन में पहले स्थान पर है, ठीक है।
नेक्स्ट है पीली क्रांति, yellow revolution. पीली क्रांति आप कैसे याद रखेंगे? तो सरसों का फूल कैसा होता है दोस्तों? पीला होता है, ठीक है। तो ये जो पीली क्रांति है ये तेल उत्पादन से है। किससे? तेल उत्पादन मतलब तिलहन फसलों के उत्पादन से। तो तिलहन फसलों में कौन कौन से, जैसे मूंगफली है, सरसों है, सूरजमुखी, सोयाबीन, अलसी, तिल, इस तरीके से और भी अरंडी जो है, ये सारी चीजें किसमें आती हैं? तिलहन फसलों में आती हैं, ठीक है। बात करें कि भारत में पीली क्रांति के जनक कौन है, तो सैम पित्रोदा जो है भारत में पीली क्रांति के जनक है। कुछ यहाँ पर फसलें हैं, उनके उत्पादन में शीर्ष राज्य देख लेते हैं। मूंगफली उत्पादन में पहले स्थान पर गुजरात है, सरसों उत्पादन में राजस्थान, सोयाबीन उत्पादन में महाराष्ट्र और सूरजमुखी उत्पादन में पहले स्थान पर है कर्नाटक। तो ये भी आप याद रखेंगे, आपसे किसी भी परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों गोल क्रांति। गोल क्रांति आप यहाँ पर देख रहे हैं आलू है, आलू की आकृति कैसी है? गोल है, ठीक है। आप कहेंगे सर अंडे की आकृति भी तो गोल होती है, तो मेरे भैया अंडे की आकृति इस तरीके से तो होती है, लेकिन इसके लिए अलग से एक क्रांति आपको बताई जाएगी, ठीक है। तो आप गोल क्रांति किससे समझेंगे? पोटैटो से, ठीक है। तो राउंड रेवोल्यूशन जो है वो किससे रिलेटेड है? पोटैटो से रिलेटेड है। किससे? आलू उत्पादन से। बात करें दोस्तों कि आलू भारत में कहां से आया, तो पुर्तगाल से भारत में आलू लाया गया, लेकिन पुर्तगाल में जो आलू उगाया जाता था वो ग्रीष्म काल में उगाया जाता था, और भारत में जो आलू उगाया जाता है वो किस काल में? वो शीतकाल में उगाया जाता है। किसमें दोस्तों? शीतकाल में उगाया जाता है, ठीक है। अब बात करें के, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान ये कहां पर है? तो केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान है दोस्तों शिमला में। कहां है? शिमला में है। और आलू उत्पादन की बात करें तो विश्व में पहले स्थान पर चीन, दूसरे पर भारत और तीसरे पर रूस है। और भारत में बात करें तो पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश, दूसरे पर पश्चिम बंगाल और तीसरे पर बिहार है। दोस्तों जो भी उत्पादन से संबंधित राज्य है, देश है, इसकी एक अलग से वीडियो, जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसकी एक वीडियो अलग से मैं आप लोगों के लिए उपलब्ध करा दूंगा। नेक्स्ट है लाल क्रांति। तो लाल क्रांति यहां पर देख रहे हैं दोस्तों टमाटर, और ये है मीट मतलब मांस, ठीक है। तो जो लाल क्रांति थी, रेड रेवोल्यूशन थी, वो टमाटर उत्पादन और मांस उत्पादन में वृद्धि करने के लिए लाई गई थी। और इसके जनक भारत में कौन कहे जाते हैं? तो विशाल तिवारी इसके जनक हैं। अब दोस्तों बात हुई टमाटर और मांस उत्पादन, तो देख लीजिए टमाटर उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है? आंध्र प्रदेश। और मांस उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है? उत्तर प्रदेश। जो भी उत्तर प्रदेश से संबंधित चीजें हैं इनको आप अलग से जरूर याद रखेंगे। दोस्तों अभी आपने एक आंकड़ा देखा था, सब्जी उत्पादन में पहले स्थान पर कौन था? उत्तर प्रदेश। और फल उत्पादन में पहले स्थान पर कौन था? आंध्र प्रदेश। तो ये नया आंकड़ा आपको अभी करंट अफेयर्स की क्लास में आपको बताए जा चुके हैं, ठीक है।
अगला है गुलाबी क्रांति। तो दोस्तों गुलाबी क्रांति का संबंध जो है वो झींगा मछली और प्याज उत्पादन, इन दोनों से है दोस्तों। किसकी क्रांति? गुलाबी क्रांति का संबंध झींगा मछली के उत्पादन से, ये झींगा मछली और प्याज के उत्पादन से। अब दोस्तों बात करें प्याज उत्पादन में पहला राज्य कौन सा है, तो महाराष्ट्र जो है वो प्याज उत्पादन में पहले स्थान पर आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कृष्ण क्रांति, या इसे ही काली क्रांति भी कहते हैं। कौन सी क्रांति? काली क्रांति कहते हैं, मतलब black revolution. कौन सी क्रांति? काली क्रांति कहते हैं। और इसका संबंध किससे दोस्तों? तो जो पेट्रोलियम या जिन्हें आप खनिज तेल कहते हैं, उनके उत्पादन में आत्मनिर्भर बनना, ठीक है, मतलब खनिज तेल या पेट्रोलियम की दिशा में आत्मनिर्भर बनने के लिए काली क्रांति चलाई गई थी। तो आप याद रखेंगे काली क्रांति का संबंध किससे है, तो पेट्रोलियम उत्पादन आप लिख सकते हैं किससे, या आपको दे दिया जाएगा पेट्रोलियम से संबंधित है। दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया था अब की बार के पीसीएस प्री में, ठीक है, जो पीसीएस प्री हुआ है उसमें ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है दोस्तों रजत क्रांति, silver revolution. तो रजत क्रांति का संबंध किससे है? तो देखिए ये अंडा है, इसका कलर आपको दिख रहा है ना, ये रजत कलर का दिख रहा है, मतलब सिल्वर कलर का दिख रहा है। तो इसका संबंध है दोस्तों अंडा उत्पादन और मुर्गियों की उत्पादकता में सुधार, ठीक है। तो अंडा उत्पादन बढ़ाने के लिए और मुर्गियों की उत्पादकता में सुधार करेंगे तो जाहिर सी बात है अंडा उत्पादन बढ़ेगा। और अंडा उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? तो ये है आंध्र प्रदेश का। तो अभी आंध्र प्रदेश में आपने देखा टमाटर, ठीक है, फल उत्पादन में पहले स्थान पर है, और यहां पर आ गया अंडा उत्पादन में भी आंध्र प्रदेश किस स्थान पर है? पहले स्थान पर। नेक्स्ट है दोस्तों सुनहरी क्रांति, या जिसे आप कहते हैं golden revolution. कौन सा? golden revolution कहते हैं। अब यहां पर और चीजें समझ लीजिए दोस्तों। देखिए ये जो golden revolution है ये बागवानी और शहद उत्पादन, और बागवानी की बात करें दोस्तों तो फल उत्पादन की भी चर्चा हो जाए तो दोस्तों बागवानी के अंतर्गत फल उत्पादन, तो इस golden revolution में आपको क्या क्या मिलेगा? एक बागवानी शब्द मिल सकता है, फल उत्पादन, शहद उत्पादन, ये तीनों आपको मिल सकते हैं, ठीक है। तो ये तीनों का संबंध किससे? सुनहरी क्रांति या golden revolution से है। यहां पर आप देख सकते हैं ये शहद है और पेड़ पर लगा है, इसीलिए मैंने पेड़ वाला लगाया ताकि आपको पता चले कि ये बागवानी और शहद दोनों से है, ठीक है। तो दोस्तों अगर शहद उत्पादन की बात करें तो शहद उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। और फल उत्पादन की बात करें तो फल उत्पादन में आपने देखा कि किसका है? आंध्र प्रदेश का प्रथम स्थान है।
यहां पर बात हुई शहद उत्पादन, तो शहद उत्पादन कैसे मधुमक्खी से होता है, तो मधुमक्खी पालन की बात करें तो इसे क्या कहा जाता है? एपी कल्चर। क्या दोस्तों? एपी कल्चर। बात हुई बागवानी की, तो बागवानी को क्या कहते हैं? हार्टिकल्चर। और बागवानी में भी उत्तर प्रदेश ही पहले स्थान पर है। और यहां पर फल की बात हुई तो फलों का अध्ययन, देखिए दो चीजें हैं, एक फल की खेती और एक फलों का अध्ययन। तो जो फलों का अध्ययन कहलाता है ये पोमोलॉजी कहलाता है। और दोस्तों इसके बाद जो है देखिए बागवानी आपने देखा हार्टिकल्चर, ठीक। तो फलों के उत्पादन का संबंध किससे है? सुनहरी क्रांति से है। फलों का अध्ययन किससे है? तो ये है दोस्तों पोमोलॉजी से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है स्वर्ण रेशा क्रांति, ठीक दोस्तों, स्वर्ण रेशा मतलब गोल्डन रेशे की क्रांति है, तो ये किससे संबंधित है? ये जूट उत्पादन से संबंधित है। ये आप जूट देख सकते हैं, जूट का बोरा आप लोगों ने देखा होगा, और ये पौधा होता है जूट का जिससे ये जूट निकाला जाता है। अब दोस्तों जूट की बात आई तो एक जिला एक उत्पाद के तहत, जो कि उत्तर प्रदेश में चलाई गई योजना एक जिला एक उत्पाद, उसके तहत जो जूट के वॉल हैंगिंग सामान होते हैं, ठीक है, जो साज सज्जा वाले सामान होते हैं जो दीवार पर लटकाए जाते हैं, उसके लिए जूट उत्पादन के लिए एक जिला एक उत्पाद ये किसे दिया गया? गाजीपुर को। और जूट उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो प्रथम स्थान पर है पश्चिम बंगाल। तो याद रखेंगे स्वर्ण रेशा क्रांति किससे? जूट उत्पादन से। नेक्स्ट है दोस्तों हरित सोना क्रांति। तो हरित सोना किसे कहा जाता है? तो आप ये याद रखें कि हरित सोना जो है वो बांस को कहा जाता है, ये है बांस, ठीक है। तो बांस उत्पादन से संबंधित है क्या? हरित सोना क्रांति, ठीक है। अब दोस्तों बात करें कि बांस के उत्पाद जो है उसके लिए एक जिला एक उत्पाद के तहत किस जिले को दिया गया है? तो यह है बरेली जिला। किसे? बरेली जिला को दिया गया है। व्हाइट गोल्ड क्रांति, व्हाइट गोल्ड देखिए ये सफेद सोना किसे कहा जाता है? तो कपास को कहा जाता है। किसे दोस्तों? कपास को कहा जाता है। तो व्हाइट गोल्ड क्रांति का संबंध किससे हो गया? कपास उत्पादन से हो गया। कपास उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? महाराष्ट्र का है। और दोस्तों केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र कहां पर है? नागपुर में ही है। तो ये कहां है? महाराष्ट्र के नागपुर में है। और कपास के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है? तो काली मिट्टी, इसे ही कपासी मिट्टी भी कहते हैं और इसे ही रेंगुर मिट्टी भी कहा जाता है। और ये कहां पर पाई जाती है? तो ये महाराष्ट्र में ही सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। तो आप याद रखेंगे व्हाइट गोल्ड क्रांति कहां से? कपास उत्पादन से। नेक्स्ट दोस्तों बादामी क्रांति, ठीक है। तो बादामी क्रांति का संबंध किससे? मसाला उत्पादन से, याद रखेंगे। बादाम को आप मसाला समझकर याद रखिए कि बादामी क्रांति किससे संबंधित है? मसाले से संबंधित है, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर देखिए मसाला उत्पादन में पहले स्थान पर है मध्य प्रदेश, दूसरे पर राजस्थान और तीसरे पर कौन है?
गुजरात है। और विश्व की बात करें तो विश्व में पहले स्थान पर कौन है? भारत ही विश्व में पहले स्थान पर है। अगला है ग्रे रिवॉल्यूशन या धूसर क्रांति। तो जो ग्रे रिवॉल्यूशन है ये उर्वरक उपभोग में वृद्धि करने के लिए चलाई गई थी। तो आप यहाँ पर सीधे लिखेंगे कि जो ग्रे रिवॉल्यूशन है ये किससे संबंधित है? उर्वरक से संबंधित है। ठीक है, तो आपको दिया जा सकता है उर्वरक केवल ऑप्शन में। ये क्वेश्चन भी पीसीएस अब की बार का जो पीसीएस प्री हुआ है 2022 का, इसमें ये क्वेश्चन भी था। ठीक है, मिलान करने के लिए दिया गया था, तो उसमें ये ग्रे रिवॉल्यूशन की भी बात की गई थी। अगला है दोस्तों अमृत क्रांति। तो ये अमृत क्रांति किससे संबंधित है, इतना समझिए कि ये एक नदी जोड़ो परियोजना, मतलब नदियों को एक दूसरे से जोड़ने के लिए ये परियोजना चलाई गई थी। तो अमृत क्रांति किससे संबंधित है? नदी जोड़ो परियोजना से। नेक्स्ट है दोस्तों इंद्रधनुषी क्रांति, जिसे रेनबो रिवॉल्यूशन कहा जाता है। कौन सा? रेनबो रिवॉल्यूशन कहा जाता है। ये दोस्तों क्या है? तो ये हरित है, श्वेत है, पीली, रजत, नीली, गुलाबी, सुनहरी, जितनी भी क्रांतियां चलाई गई थी इन सभी को एक साथ लेकर चलने के लिए इंद्रधनुषी क्रांति या इसे ही सतरंगी क्रांति भी कहा जाता है। कौन सी? सतरंगी क्रांति भी कहा जाता है। देखिए सन 2000 में, जुलाई 2000 में जो नई कृषि नीति आई ना, ये नई कृषि नीति को ही इंद्रधनुषी क्रांति के रूप में लागू किया गया। तो उसमें इन सभी क्रांतियों को जोड़ा गया और इनको आगे लेकर चलने की बात की गई। तो दोस्तों आज के क्लास में इतना ही। अगर आपको ये क्लास पसंद आई तो बिल्कुल एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि ये क्लास आपको पसंद आई है। दोस्तों ऐसी क्लास के लिए यदि आपको पसंद आ रही है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और आगे भी ऐसी क्लास के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।